Hey guys welcome back to all in one channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई न्यू डिज़ाइन का गर्ल्स कैप। इसको आप बहुत ही इजी वे में बना सकते हो। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। अपने कमेंट ज़रूर भेजिए। So let's begin with the video.
ये देखिए यहाँ पे मैंने बारह फंदे डाल लिए हैं। अब देखिए फर्स्ट रो हम एक फंदा उल्टा, बूल को पीछे करेंगे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, ऐसे ही पूरी रो कंप्लीट कर लेंगे। फर्स्ट रो ऐसे ही बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई, ये पलट लेंगे यहाँ से। आप देखिए यहाँ पे एक फंदा उल्टा, ये वाला बुल को पीछे करेंगे, सीधा वाला फंदा एक रो से नीचे से बनाएंगे ऐसे, इस तरह से। देखिए बूल अपने तरफ, एक फंदा उल्टा, सीधा वाला जो फंदा है उसको हम एक रो नीचे से बुनेंगे ऐसे, बूल अपने तरफ, ये देखिए ऐसे, एक रो नीचे से, एक फंदा उल्टा, ये देखिए इस फंदे को ऐसे बना लेंगे, पलट लेंगे। आप देखिए जो उल्टा फंदा है उसको हम उल्टा ही बुन लेंगे इधर से, और इधर से जो सीधा फंदा आएगा उसको हम देखिए एक रो नीचे से बनाएंगे, बुल अपने तरफ, एक फंदा उल्टा, और देखिए यहाँ से देखिए, वैसे हम यहाँ से बुनते हैं, ये देखिए अब हम यहाँ से बुनेंगे एक रो नीचे से, देखिए इस तरह से, ये देखिए दोनों तरफ से इसको ऐसे ही बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए इसको हम लंबी सी पट्टी बनाएंगे। पट्टी इतनी लंबी होनी चाहिए जितना कि आपको कैप बनाना है, जिसके नाप का बनाना है उसके सिर को नाप लेंगे राउंड में, और इस तरह से इसकी पट्टियां बना के कंप्लीट करनी है। तो हम बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं। ये देखिए इस तरह से मैंने ये पट्टी बना के कंप्लीट कर ली है। और देखिए यहाँ से अब हम सभी फंदे बंद कर देंगे ऐसे, दो का एक करते हुए।
ये देखिए ऐसे बंद करेंगे सारे फंदे लास्ट तक। ये देखिए अब देखिए इस धागे को कट करके इस फंदे में से निकाल देंगे। और देखिए इस तरह की तीन पट्टियां चाहिए मुझे, बराबर नाप की और बराबर फंदे होने चाहिए। बारह बारह फंदे की बना रही हूँ मैं। आप अगर इसको कम चौड़ा बनाना चाहते हैं तो आप आठ फंदों का भी बना सकते हैं, या जो भी आप जितनी चौड़ाई इसकी रखना चाहते हैं। ये देखिए इस तरह से पट्टियां बन के कंप्लीट हो गई। आप देखिए इसका नाप लेंगे, जिस किसी के साइज को आपको चाहिए उसको देखिए इस तरह से आपको नापना है। यहाँ से ऐसे, ये देखिए एक पट्टी ऐसे करके थोड़ा सा लूज रखेंगे, हल्का सा, बहुत ज़्यादा नहीं। ये देखिए इस तरह से इजीली इसको यहाँ तक आ जाना चाहिए। बहुत ज़्यादा खींच के नहीं नापेंगे ना बहुत ज़्यादा लूज रखेंगे, ताकि ये फिट आए आपको। तो देखिए इस तरह से आपको नाप लेना है, जिसका भी बनाना है, छोटे या बड़े का, जो भी बनाना चाह रहे हैं आप। आप देखिए इस तरह से तीनों पट्टियों को हम पकड़ लेंगे, जहाँ से हमने फंदे डाले हैं वहाँ से। ये देखिए इस तरह से, और देखिए इसके भी यहाँ से फंदे डाले हैं, इस वाले को हम पलट लेंगे। तीनों को इस तरह से यहाँ से सिल देंगे। पहले तीनों पट्टियां मिलाते हुए सिलेंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हम थोड़ा सा ऐसे ऐसे इस धागे को कट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने ये पट्टी जोड़ ली है। अब देखिए हम इसकी चोटी बनाएंगे। ये देखिए ऐसे ऐसे किया और देखिए इसको ऐसे इधर कर लिया, इसको थोड़ा सा ऐसे कर लेंगे टाइट, वापस इसको ऐसे करेंगे, इसको यहाँ से, ये देखिए इस तरह से। पूरे की इसकी ऐसे ही चोटी बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और देखिए इधर भी हम तीनों को ऐसे पकड़ के सिल देंगे अभी। ये देखिए यहाँ से, ये देखिए इस तरह से, ये इस तरह से मैंने चोटी बना ली है। अब देखिए हम इनको भी ऐसे रख के तीनों को जोड़ देंगे अभी के लिए। फिर मैं आगे इस तरह से कच्चा सिलाई कर देंगे, क्योंकि आगे मुझे इसकी सिलाई खोलनी है।
ऐसे। ये देखिए यहाँ पे हम इसे इस धागे को कट कर देंगे। ये देखिए एक बार हम और आपको नाप के दिखा देते हैं ऐसे। ये देखिए इसको ऐसे क्लियर आना चाहिए जिस किसी का आप बनाएंगे। अब देखिए यहाँ से हल्का सा खींच के इसको नाप लेंगे। ये देखिए पूरा आ रहा है। अब हम यहाँ से इसमें फंदे उठाएंगे। ये देखिए जहाँ से मैंने ये ज्वाइंट किया है ऐसे एक रो ऐसे करके, ऐसे। ऐसे हर रो में से एक फंदा उठाते जाएंगे। यहाँ तक देखिए उठा लिए मैंने। अब देखिए यहाँ से इस, इस वाली पट्टी को ऐसे कर लेंगे और यहाँ से ये देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, ये देखिए छः दूनी बारह, बारह फंदे एक पट्टी में से उठाए मैंने। अब देखिए यहाँ से इसमें से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये देखिए दस फंदे यहाँ से जितने इजीली इसमें उठ जाएंगे उतने हम उठाएंगे। ऐसे देखिए पूरे में यहाँ तक जितने फंदे उठ जाएंगे वो मैं उठा के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने अट्ठानवे फंदे उठा लिए हैं, दो फंदे और उठाऊंगी मैं बीच में से, तो यहाँ पे मेरे पास सौ फंदे हो जाएंगे। आप अपनी ऊन के हिसाब से फंदे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। आप देखिए इधर से हम पूरी रो उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे ऐसे। ये देखिए तो हम बना लेते हैं। ये देखिए उल्टे तरफ से मैंने रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ से एक फंदा उतारूंगी, वूल अपने तरफ, एक फंदा उल्टा और देखिए एक सीधा, ऐसे पूरी रो एक उल्टा और एक सीधा बनाएंगे ऐसे।
पूरी रो बना लेते हैं इधर से। ये देखिए यहाँ तक मैंने रो पूरी कर ली, एक उल्टा और एक सीधा बुनते हुए पलट लेंगे इसको। आप देखिए यहाँ से जो सीधा फंदा है उसको हम ऐसे सीधा बुन देंगे, उल्टा है उसको उल्टा। यहाँ पे फर्स्ट वाला मैंने ऐसे ही बुन लिया। अब देखिए यहाँ पे जो सीधा है वो हम एक रो नीचे से बनाएंगे ऐसे, ये देखिए ऐसे पूरी रो ऐसे ही बुन लेंगे। ये देखिए वैसे यहाँ से बुनते हैं, यहाँ से बुनेंगे एक रो नीचे से, उल्टा ऐसे ही बुन लेंगे। सीधा वाला जो है उसको हम एक रो नीचे से बुनते जाएंगे और रो कंप्लीट करेंगे। अब देखिए सीधी रो पे आ गई हूँ मैं, तो यहाँ से एक फंदा उतारूंगी, उल्टा फंदा जो है उसको मैं ऐसे ही बना लूंगी। सीधा वाला धागा पीछे करके यहाँ से देखिए एक रो नीचे से बनाएंगे इस तरीके से। ये देखिए सीधा वाला एक रो नीचे से ऐसे। आप देखिए इसी तरीके से मैं इसकी लंबाई पूरी होने तक बनाऊंगी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। जब ये इसकी लंबाई पूरी हो जाएगी ऐसे में तो मैं फिर दिखाऊंगी। ये देखिए इस तरह से मैंने इसकी लंबाई बना के कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ से नाप लेंगे ऐसे, देखिए साढ़े आठ इंच के करीब ही इसकी लंबाई रखी है मैंने। आप इसको अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं या फिर आप पुराने कैप से नाप लीजिए। तो अब देखिए यहाँ से हम फंदे घटाएंगे इस रो में। देखिए पूरी रो दो का एक करते हुए बना देंगे ऐसे। ये देखिए जो सीधा है उसको ऐसे पलट के हम सीधा कर लेंगे सीधे तरफ, और उल्टा है उसको ऐसे उल्टा तरफ से कर देंगे ऐसे। ये देखिए ऐसे पूरी रो ऐसे हम बना लेते हैं। आप देखिए यहाँ से सभी फंदों में से हम इस तरीके से सुई को निकाल लेंगे ऐसे करके। एक भी फंदा छूटना नहीं चाहिए, सभी फंदों में से ऐसे। ये देखिए यहाँ पे मैं सारे फंदे ऐसे कर लेती हूँ।
इस तरह से देखिए, ये देखिए यहाँ से हम इस धागे को ऐसे पकड़ लेंगे और देखिए इसमें से ऐसे निकाल लेंगे और इसको टाइट करके खींच लेंगे। ये देखिए ऐसे एक बार और इन्हीं फंदों में से हम ये धागा निकालेंगे या फिर आप डबल भी कर सकते हैं। देखिए ऐसे, ये देखिए ऐसे उल्टा कर लेंगे इसको, हल्का सा इस होल को और बंद करेंगे ताकि बिल्कुल ये खुला ना रह जाए। ये देखिए अब यहाँ से हम देखिए इस तरह से इसको मिलाते हुए यहाँ तक ऐसे पकड़ के और ऐसे सिलते जाए पूरा इस तरह से। यहाँ तक सिल लेते हैं। ये देखिए इसको भी हम ऐसे मिलाते हुए सिलेंगे और देखिए जहाँ पे ये मैंने ऐसे ज्वाइंट किया था उसको हम ऐसे पकड़ लेंगे मिलाते हुए इस तरीके से ऐसे पूरा लास्ट तक इसको हम सिलते जाएंगे। ये देखिए यहाँ तक। अब हम यहाँ पे अच्छे से इसे टक करेंगे ऐसे, तो थोड़ा सा अंदर ले जाके धागा कट कर देंगे ऐसे।